पात्सो महारों के आत्म सम्मान की लड़ाई दे बैटल ओव भीमा को रेगाउं फिल्म को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है कोरोना काल में फिल्म की रिलीज को लेकर फिल्म निर्माता रमेज थिटे ने एक नए ऐलान किया है उन्होंने कहा है कि कोरोना काल में जो फिल्म का हिस्सा बचा हुआ था वो उसे शूट नहीं कर पाए जिसके बाद फिल्म की रिलीज डेट को आगे के लिए टाल दिया गया है फिल्म को इससे पहले 17 सितंबर को रिलीज होना था लेकिन क्योंकि कोरोना काल बे ना ही सिनेमा घर सही से काम कर रहे हैं और ना ही फिल्म को पूरी तरीकी से शूट किया जा चुका है कोरोना की तीस्टी लहर के बीच रमेज थेटे फिल्म्स ने दे बेचल अव भीमा कोरेगाउं फिल्म की रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया है रमेज थेटे ने ये भी बताया कि वो इस फिल्म को नेटफिक्स या फिर अमेजन जैसे OTT प्लेटफोर्म पर रिलीज नहीं करना चाते क्योंकि उन्होंने जितनी मेहनत से इस फिल्म को बनाया है और जितनी ग्रैंड इस फिल्म की कहानी और शूटिंग है उसे बड़े परदे पर देखना ही दिलचस्प होगा कि कोरोना के करण बहुत सारी फिल्मों पर असर पड़ा है नकेवल हमारी बलकि अन्य जो प्रोड़े बड़े प्रोड़े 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 आउसे से उनके भी उनकी भी फिल्में बनकर तयार थी है अभी भी लेकिन वो रिलीज नहीं कर पा सब्टेंबर तक के प्रभावित करने वाली हैं ऐसा मीडिया में ख़बर आ रही है तो फिर हमने 17 सितंबर तीती गोशित की थी रिलीज की तो ऐसी स्तिती में 17 सितंबर को यह फिल्म रिलीज होना संभव नहीं है मतलब इसके पहले जो हमने काम किया था शूटिंग कियी थी उसका प्रोडक्शन लगबक समापती पर है वो तैयार जितना किया था थोड़ा सा इसका पोर्शन बचा है अगर यह हम यह कोरोना की स्तिती भी नहीं रहती तो अभी तक कि आपको फिल्म का प्रोमोशन भी इसके ट्रेलर्स और बाकी जो प्रोमोज है वो आपको टीवी पर दिखाई देते लेकिन अब यह हमारे हाथ में नहीं था अब सरकार ने वो गाइडलाइन्स जारी की थी इसलिए बड़ा यूनिट है हमारा 700-800 लोगों का यूनिट है और यह शूटिंग संभवनी हुई थी हमने दो-तीन बार कोशिश की सेड्यूल भी बनाया था बुकिंग भी किया था लेकिन पिर एन समय पे हमको कैंसल करना पड़ा और इस कारण जो थोड़ा सा पोर्शन बचा है कोई जादा नहीं है वो अपन करनी पाएं लेकिन अभी जल करने की हम कोशिश करेंगे और जितने जल्द हो सके इस फिल्म को हम रिलीज करना चाहेंगे लेकिन एक बात में बताना चाहता हूं कि हम इस फिल्म को OTT पे रिलीज नहीं करेंगे केवल और केवल इस फिल्म का जो कैनवास है उस तरफ अगर हम देखते हैं तो यह फिल्म सिनेमा घरों में ही बड़े पर पर ही रिलीज होना चाहिए यह हमारी माननेता है और बहुत सारे लोगों का भी यह कहना हमें बहुत सारे मेसेजेज बे आते हैं कि साब आप जो है इ का तो दिखना बड़े पर देपिं चाहिए इसलिगे इस फिल्म को हम कि इसंटी जल्दी हो सके इस फिल्म को रिलीज करने को कोशीश हमारी ओर से की जाएगी और आप जो है यह फिल्म चैटीमा घरों में देख पाएंगे, आप निशिंतर रहें मेरा निवेदन इतना है एक और निवेदन है कि जिन लोगों ने यह बी आइपी पासिस बुग किये हैं और यह समझ के बुग किये हैं कि हमें लकी ड्रॉ जिसमें हमने पांच करोड पांच लाग के इनाम रखे हैं जिन्होंने पासिस बुग किये हैं उनको जादा प्रतिक्षा करने की जुरूरत ने पड़ेगी यह फिल्म 17 सितंबर को रिलीज अब नहीं हो सकती है दूसरी तारिक हम जल से जल दूसरी तारिक और ज्यादा दूर की तारिक ने पास की तारिक होगी हम यह करेंगे लेकिन यह लगी ड्रा जो है लगी ड्रा हम सितंबर में ही करेंगे जैसा पहले आनाउच किया है तो लोगों को इसके लिए इंतजार करने की जुरत नहीं पड़ेगी लेकिन जो लोग फिल्म देखने के लिए उनको इनामों से मतलब नहीं है तो उनको थोगड़ा सा इंतजा करना पड़ेगा यह हमारे हाथ में नहीं है तो मेरा निवेदन इतना था कि आप थोड़ा सा काइंड़ी बेर विद दस यह बहुत बहुत अच्छी फिल्म है बड़ी फिल्म है और आपको इसमें देखने में मजाएगा भीमा कुरेगाओं की एतियासिक लड़ाई पर बन रही है फिल्म बहुजन समाज के लिए एक प्रेरिक प्रसंग साबित होगी और इस फिल्म को लेकर जबरदस्त उत्सा दिखाई दे रहा है ऐसे में इस फिल्म की रिलीज को लेकर तमाम लोगों में उत्सा बढ़ता ही जा रहा है यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट की जरीए जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ग्यूरा रिपोर्ट दे न्यूस बी खुल जाए दोनों किनारे बासं बदलने लगा